हेलो दोस्तों, हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं, मोस्ट welcome करते हैं। दोस्तों, तैयारी सरकारी नौकरी की सीरीज़ जो है हमने शुरू कर रखी है, जिसमें हम DSSSB TG के जो librarian का जो पोस्ट आई हुई है और उसका फर्स्ट पेपर, फर्स्ट पेपर आप DSSSB TGT का जिसका फर्स्ट पेपर की तो सारी तैयारी हम करवा रहे हैं और librarian की तैयारी भी हम करवा रहे हैं दोस्तों। तो हम शुरू करते हैं क्लास को, जिसमें हम वन इस सीरीज़ में हम लगभग वन थाउजेंड प्लस MCQ की सीरीज़ जो है हम करने जा रहे हैं। इसमें हम डेली बेसिस पर इसी चैनल पर क्लासेस लेकर आएंगे, MCQ लेकर आएंगे दोस्तों। उसको आपने सोल्व करना है, अपनी ट्राई करनी है, ठीक है। तो लो भी शुरू करते हैं हम क्लास को बहुत अच्छे तरीके से, बहुत बेहतरीन तरीके से। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कह रहा है डीडीसी के किस एडिशन में दो खंडों को प्रकाशित किया गया है? In which edition of DDC two volumes have been published. तो आपको बताना है कि डीडीसी का ऐसा कौन सा एडिशन है, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। तो डीडीसी के जितने भी एडिशन हैं, है ना, उसकी सारी फॉर्मेलिटीज, उसकी सारी जितनी भी थ्योरी है आपको पढ़नी है, सभी एडिशन की आपको नॉलेज होनी चाहिए। एक एडिशन आपसे पूछा ही जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा sixteen is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आप librarian की बुक मंगाना चाहते हैं, ठीक है, librarian की MCQ की बुक है, थ्योरी की बुक है, फर्स्ट पेपर का मटेरियल मंगाना चाहते हैं, फर्स्ट पेपर की ऑनलाइन तैयारी करना चाहते हैं, या आप DSSSB की ऑनलाइन तैयारी करना चाहते हैं, तो भी हमारे पास पूरा कोर्स जो है अवेलेबल है, ठीक है। तो आप हमारा व्हाट्सएप का नंबर है, ये आपको दिख ही रहा होगा, व्हाट्सएप का नंबर seven five nine seven five triple zero seven five. इस पे आप व्हाट्सएप करके कोई भी जानकारी ले सकते हैं, कोई भी बुक्स ले सकते हैं, कोई भी कोर्स ले सकते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यूडीसी को विकसित किया गया था, यूडीसी वाज डेवलप्ड एएलए द्वारा, यूएपी द्वारा, एफआईडी द्वारा, आईएफएलए द्वारा। तो आपने आंसर लगाना है एफआईडी द्वारा। इन चारों की फुल फॉर्म जो है आपने मुझे कमेंट के माध्यम से बतानी है कि एएलए क्या है, यूएपी क्या है, एफआईडी क्या है, या, या आपको अपने शॉर्ट नोट्स में रेडी करके रखना है कि इन चारों के बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अपनी जो वेबसाइट है, अपनी जो वेबसाइट है उसके बारे में आपको डिस्कस कर दें कि हमारी जो वेबसाइट है वो है W W W dot test mafia dot in. इस पे आप किसी भी प्रकार की टेस्ट सीरीज ले सकते हैं, ऑनलाइन कोर्स ले सकते हैं। ऐप स्टोर में जाके टेस्ट माफिया लिखेंगे तो हमारी ऐप डाउनलोड करके किसी भी कोर्स को परचेज कर सकते हैं। आपके आसपास कोई भी बच्चा बैंक, एसएससी, रेलवे या भारत में होने वाले किसी भी एग्ज़ाम की यदि वो तैयारी कर रहा है तो हमसे कोर्स ले सकते हैं, टेस्ट सीरीज़ ले सकते हैं। उसके लिए आपको कूपन कोड लगाना पड़ेगा टी ई एस टी, टेस्ट नाम का कूपन कोड लगाते ही आपकी सारी टेस्ट सीरीज़ जो हैं बहुत भारी डिस्काउंट में सोल्व एक्टिव हो जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल हमें क्या कहता है, बिल्कुल ध्यान से देखना है कि सीसी के फर्स्ट एडिशन को प्रकाशित किया था, ये बताना है आपको, ठीक है। Who publish the first edition of CC, CC के जो फर्स्ट एडिशन को पब्लिश किया था, प्रकाशित किया था, वो था Madras library association, Madras library association. Next question है जी, C M Hansen, C M Hansen और चार्ल्स मार्टल नामक व्यक्तियों का संबंध किस वर्गीकरण पद्धति क्लासिफिकेशन स्कीम से है? What is the classification scheme belong for person named C M Hansen and Charles Martin? तो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आप क्या लगाओगे? क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर लगाओगे library of Congress classification. Library of Congress classification जो है इसका बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, बिल्कुल ध्यान से देखना है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सीसी में ह्यूमैनिटीज मानविकी को स्थान दिया गया है A to M, N to Z, N to S या ए टू ई। तो आपको आंसर लगा क्या आना है इसका, एन टू एस जो है आपका बिल्कुल सही आंसर आएगा। Theory of theory of integrative level नामक पुस्तक किसने लिखी थी? ठीक है, तो एक और बात बता दूं कि अपना टेलीग्राम का चैनल भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, उसमें काफ़ी नोट्स, काफ़ी क्विजेज जो हैं हम बहुत बढ़िया लेवल पर जो हैं वो ग्रुप में डालते रहते हैं। ठीक है, हाँ जी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो theory of integrative level, who is the author of theory of integrated level? हाँ जी, तो आपको आंसर बताना है Francis H E Bliss, J E L Frieden या हैंसन। तो आपको लगा के आना है C option, J E L Frieden जो है इसका बिल्कुल सही आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें कहता है वेब डेवी 2.0 को किस वर्ष लॉन्च किया गया था? वेब डेवी 2.0 In which year web Dewey 2.0 was launched? 2010, 11, 12 या 13? हाँ जी, फटाफट बताइएगा। 2010, 11, 12 या 13। तो आपका बिल्कुल सही आंसर आएगा 2011 में वेब डेवी 2.0 को लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। एफ आई डी का सेंट्रल ऑफिस, केंद्रीय कार्यालय कहाँ स्थित है? Where is central office of F I D? सबसे पहले आपको एफ आई डी का फुल फॉर्म बताना है कि एफ आई डी का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। एफ आई डी की फुल फॉर्म जो है वो क्या रहती है, और फिर आपको बताना है कि जो एफ आई डी का सेंट्रल ऑफिस है, केंद्रीय कार्यालय है, वो कहाँ स्थित है? Washington, Chicago, the Hague, London. हाँ जी, फटाफट बताइए, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा सी, बिल्कुल सही आंसर, ठीक है। फिर कहता है जो सीसी है, सीसी में हाइफन का प्रयोग किस विधि में किया जाता है, किस डिवाइस में किया जाता है? यूज ऑफ हाइफन, इस हाइफन का जो यूज है वो सीसी में, अब सारे जितने भी आपके साइन हैं सीसी में यूज होने वाले जितने भी साइन हैं वो सारे के सारे आपको रट लेने हैं, ठीक है। सब्जेक्ट, न्यूमरेशन, अल्फाबेटिकली या सुपर सुप्रीम पोजीशन, किस मेथड, किस डिवाइस में इसका यूज जो है वो किया जाता है? सुप्रीम पोजीशन में, अध्यारोपण विधि में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। जैन धर्म और बौद्ध धर्म किस विषय निर्माण विधि के उदाहरण हैं? Jainism and Buddhism are examples of which subject creation method? Jain धर्म और बौद्ध धर्म किस विषय निर्माण विधि के उदाहरण हैं? तो आपने लगाना है loose assemblage one, loose assemblage one जो है इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है जी? Persian instruction, relation of Persian instruction, relation of Persian instruction, Persian instruction का संबंध है, पर्सियन इंस्ट्रक्शन का संबंध है, relation of Persian instruction collection development से, डिजिटाइजेशन से, कैटलॉगिंग से या क्लासिफिकेशन से। तो आपको आंसर पता होना चाहिए कि कैटलॉगिंग जो है इसका बिल्कुल सही आंसर आएगा। रिलेटिव इंडेक्स, सापेक्षिक अनुक्रमणी में टर्म इन एस ए का क्या मतलब है? जो रिलेटिव इंडेक्स होता है उसमें एक टर्म आती है एस ए, इसका क्या मतलब है? C, see also, not suitable या साउट आफ्टर। तो इसका आंसर लगा के आना है आपको सी ऑल्सो, बिल्कुल सही आंसर क्या लगा के आना है? See also.
यूडीसी का ओनरशिप या स्वामित्व एफआईडी से यूडीसी को कब स्थानांतरित किया गया? जो ओनरशिप थी यूडीसी की, जो ओनरशिप थी वो एफआईडी से यूडीसीसी को कब दी गई? उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ बानवे, दो हज़ार दो या दो हज़ार बारह? तो इसका जो आंसर लगा के आओगे आप वो आएगा बिल्कुल सही नाइनटीन नाइनटी टू, उन्नीस सौ बानवे। Next question, LRC library research circle की स्थापना की गई। LRC was established in which year? LRC library research circle ध्यान रखनी है, इसका फुल फॉर्म भी पूछ सकता है। लाइब्रेरी क्या होती है? एलआरसी लाइब्रेरी रिसर्च सर्किल की स्थापना की गई। LRC was established in which year? उन्नीस सौ अड़तालीस, पचास, बावन या इक्यावन? तो उन्नीस सौ इक्यावन में लाइब्रेरी रिसर्च सर्किल की स्थापना की गई। Next question, principle of coordinate समन्वय का सिद्धांत प्रतिपादित किया गया। Principle of coordinate given by, समन्वय का सिद्धांत किसके द्वारा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ब्राउन, ब्लिस, हर्म या साइरस? तो इसका आंसर आएगा ई डब्ल्यू हर्म द्वारा कोऑर्डिनेट, प्रिंसिपल ऑफ कोऑर्डिनेट दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कन्वेंशन फॉर्म परंपरागत स्वरूप नहीं है? Which one is not a convention form? Shelf, register, micro, card catalogue. कौन सा कैटलॉग जो है वो कन्वेंशन फॉर्म नहीं है? जल्दी बताइए। तो आपको आंसर लगा कहना है micro catalogue. C is the right answer. बिल्कुल सही आंसर इसका क्या आएगा? Micro catalogue. Next question, DDC में क्या कह रहा है अपने को? डीडीसी में जो कॉमन आइसोलेट होता है, डीडीसी में कॉमन आइसोलेट को क्या कहा जाता है? डीडीसी में कॉमन आइसोलेट को क्या कहा जाता है? Common isolate is called in DDC. तो आपको आंसर लगा के आना है इसका, जल्दी बताइए। इसका आंसर आएगा standard sub division, standard sub division कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यदि हम, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है जी बिल्कुल सही और एकदम शानदार। यूडीसी का जो फोर्थ एडिशन है, यूडीसी का फोर्थ एडिशन किस भाषा में प्रकाशित हुआ था? किस भाषा में, यहाँ लिखा जाएगा किस भाषा में प्रकाशित हुआ था। Fourth edition of UDC was published in which language? किस भाषा में? फ्रेंच, जर्मन, स्पेनिश या इंग्लिश? तो आपको आंसर लगा कहना है जो यूडीसी का फोर्थ एडिशन था वो इंग्लिश लैंग्वेज में पब्लिश हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, जो सीसी में पक्ष परिसूत्र है, फैसेट फॉर्मूला है, ओ लिटरेचर साहित्य, लिटरेचर पी किसको अंकित करता है? जो facet formula O literature in CC P denotes what? Writer, work, language, literature. तो इसका क्या आंसर लगा क्या हो गए? तो पी जो है वो लैंग्वेज को, किसको? लैंग्वेज को, इसका सही आंसर आएगा लैंग्वेज को रिप्रेजेंट करता है। मैनुअल ऑफ लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन नामक पुस्तक डब्ल्यू सी बी सेयर्स के द्वारा कब प्रकाशित की गई? देखो इसमें कितने क्वेश्चन बनते हैं कि डब्ल्यू सी बी सेयर्स ने कौन सी बुक, तो manual of library classification, manual of library classification पुस्तक किसने लिखी? डब्ल्यू सी सेयर्स ने। कब लिखी ये आपको बताना है। तो इसका आंसर आएगा 1926 जो है वो बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें कहता है, लो जी इसको थोड़ा स्मॉल कर लेते हैं। विषय निर्माण जो सब्जेक्ट फॉर्मेशन की किस विधि में, सब्जेक्ट फॉर्मेशन की किस विधि में किसी मुख्य वर्ग मेन क्लास या एकल को समकक्ष श्रेणी में विभक्त किया जाता है? In which method of subject formation, in which subject, in which method of subject formation main class is divided into equivalent class, main class is divided into equivalent class. हाँ जी बताइए फटाफट से। डिसेक्शन, डीनंडेशन, फ्यूजन, क्लस्टरिंग, अनुच्छेदन, अनाच्छेदन, विलयन या समूहन। तो इसका आंसर आएगा डिसेक्शन, अनुच्छेदन। बिल्कुल सही आंसर क्या आएगा इसका? Dissection. A answer is the बिल्कुल सही है। ठीक है, तो मैं एक बार और आपको बता दूं कि कोई भी स्टूडेंट यदि आप DSSSB की फर्स्ट पेपर की या लाइब्रेरियन की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे पास पूरा इसका मटेरियल है जिसमें 3 बुक्स हैं, वो आपके घर पर पहुंचा दी जाएंगी। आपके पास व्हाट्सएप का नंबर होगा seven five nine seven five triple zero seven five, इस पे आप अपना ऑर्डर बुक कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और ये रहा, यही हमारी ऐप का नाम है। आपके आसपास कोई भी बच्चे सरकारी नौकरी की किसी भी प्रकार की तैयारी करना चाह रहे हों तो हमारी वेबसाइट को ज़रूर रिकमेंड करें और उस पर कूपन कोड ज़रूर लगाएं टी ई एस टी टेस्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है ए ए सी आर टू में जी एम डी का क्या तात्पर्य है? G M D is represent in A A C R two, most important question है, ध्यान रखना। जी एम डी का फुल फॉर्म पूछा है इसने, Group material, general material, group material, general material, description, designation, document या व्हाट? आंसर बताइए फटाफट से। इसका आंसर आएगा general material designation. General material designation जो है बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। डीडीसी में जो मेन क्लास है, मुख्य वर्ग है, 150 किसको अंकित करता है? डीडीसी की जो main class 150 means in DDC, philosophy, technology, religious, psychology. Psychology is the right answer. Psychology जो है वो बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। निम्नलिखित में कौन नोबेल प्राइज विनर था? Who is Nobel prize winner? Melvil Dewey, Ranganathan, Paul Otlet, Henri La Fontaine. Answer बताइएगा तो इसका आंसर आएगा हेनरी ला फाउंटेन। इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? हेनरी ला फाउंटेन जो है इसका बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। अंतिम क्वेश्चन इस क्लास का, डेली की क्लास में अपन किसी में 25 क्वेश्चन मिनिमम किया करेंगे। हम कोशिश करेंगे कि एग्जाम तक अपन 1000 प्लस MCQ कर दें और सारा का सारा पेपर अपनी क्लासेस से आए, ठीक है। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, है ना, शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। वेबसाइट को नहीं भूलना है। किसी भी प्रकार का किसी को भी कोई मटेरियल चाहिए हो तो व्हाट्सएप के नंबर पे ऑर्डर बुक करवाना है। और ये क्वेश्चन 25 जो लास्ट क्वेश्चन होगा हमारी वीडियो का, वो हमारा होमवर्क रहेगा, ठीक है दोस्तों। बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा।